कि दोस्तों में निमेज जोसी दोस्तों आज की वीडियो बहुत ही मज़ेदार बनने वाली है जैसे आपने थम्नेल में देखा कि क्लोजिंग कैसे करें हाला कि उसके उपर मैं पूरा डिटेल वीडियो बनाओंगा लेकिन आज मैं जो बनाने जा पालाओं के हम closing के time में जो जो बड़ी गलतिया करते हैं तो गलतियों पर कैसे सुधार करें और closing हमारा ordering के साथ कैसे करें आज सिर्फ वो मुद्धे पर बात करेंगे बाकि total deep में closing कैसे करेंगे उसके लिए मैं अलग से एक वीडियो बनाऊंगा तो जैसे आप देख रहें को ह हम दो बड़ी mistake कर देते हैं closing के time में एक तो जैसे हमारा plan हम खतम कर देते हैं फिर सबसे प्राइडली गलती तो हम कर देते हैं कुछ question answer करने चालू कर देते हैं और वो question भी हम कुछ उस तरीके के करते हैं जहां पर सामने वाले prospect को हमें टालने का या तो मना करने का मोका हम सा करते हैं कि जो भी हमको उनके पास से ordering करवानी रहती है सारा product catalog हम उनके सामने खोलके बढ़ जाते है order form उनके सामने खोलके बढ़ जाते हैं और उनको choice करने का मोका दे देते हैं बोलो भाई क्या लेना है यह ले लू क्या वो लिग दू क्या तो दोस्तों यह दो बड़ी ग जुड़ना है नहीं जुड़ना है उसी वक्त पहले ही हमें मालूम पड़ जाता है तो कुछ तो plan बता रहे time ही हमें समझ में आ जाता है और जैसे हम यह direct ordering का बात छेड़ते हैं तो अपने आप समझ में आ जाता है कि उनके मन में क्या चल रहा है तो हम उनको मौका नहीं दे design किये रहते हैं जैसे हमने plan में बताया रहता है 60PV और 100PV का consistency तो मैं straight away उनको सामने यह चार्ट ही रख देता हूं कि यह 60PV से करने वाले यह कुछ प्रोडक्स आपके पास आजाए कि मतलब प्रोडक्स भी मैंने ही चूज़ किया क्यों क्योंकि हम पहले से already पुराने हमें मालूम है कि जो regular जो प्रोडक्स लगने वाले इसमें जो भी प्रोडक्स लिखे है मैंने वो सारे ऐसे प्रोडक्स लिखे कि कोई भी family member इसके लिए मना कर ही नहीं सकता है तो सिधा उनको सिर्फ दो choice देते हैं हाला कि बाद में इसमें कुछ भी उपर नीचे करना है तो बा दूसरा हम यह slide दिखा देते हैं उनको कि आप 100 PV से करोगे तो इस तरीके से करोगे दिखो आप चाहो तो इसमें थोड़ा बहुत modify आप अपने हिसाब से कर सकते हो लेकिन 100 PV का जब भी आप consistency बनाओगे तो आप ख्याल रखना है कि at least वह order 32 के आसपास के उपर का होना चाहे क्योंकि अगर वो first invoice अगर करेगा तो अमारे company का जंदरली 31-32 का ही रहता है first invoice का offer तो order बनाते टाइम यह ख्याल रखेगा कि exit 100 PV का ना बनाओ थोड़ा उपर का बनवा लेना ताकि उसको first invoice का offer मिल जाए तो यह दो चीज आपको हमेशा ख्याल रखने है कि ordering direct इसी तरीके से करना है उसको बाद में choice देनी है माल लिजे इसमें से एकाद item वो मना कर देता है कि नई boss यह अभी फिलाल रहने दीजिए तो फिर आपको यह दूसरी item add करो ना कि पूरा product catalog लेके उसके पास एक-एक item tick करवाने बटो तो यह तो बात हो गए कि ordering कैसे करेगे लेकिन यह video बन तो अब जो मैं बताने जा रहा हूँ एदम ध्यान से सुनिएगा मैं तो वापस गलती कर दोगे तो तकलिफ हो जाएगी माल लिजे के कोई आदमी ने choose किया कि उसको 60 PV से join करना है तो हम generally क्या करते हैं हमने 90% लोग यह गलती कर देते हैं उसका 60 PV का order लेते है और 60 PV का ordering करव देते हैं अब वोकेस में क्या होता है वो बंदे को कुछ भी फ्री में नहीं मिलता है सिर्फ उसको 60 PV मिल जाता है और उसकी एक 60 PV की consistency गीनी जाती है लेकिन अब तो नया कानून आ गया ना भाई multiple invoice valid है तो क्यों ना 60 PV में भी वो distributor का कुछ ना कुछ benefit करवा दे हम लोग तो देको हम generally क्या करते हैं यह 60 PV में हम सबसे उसके दो पार्ट कर लेते हैं पहला invoice बनाते है 30 PV के आसपास का और दूसरा invoice बनाते है कुछ इस तरीके का जो आपको screen में दिख रहा है तो इस तरीके से करने से क्या होगा उसका पहले तो 30 PV का एक invoice बनाया मतलब वो हो गया activate हो गय हो गया है repurchase offer के लिए तो फिर next invoice हम बनाते हैं जैसे आप slide में देख रहे हो एक invoice मैंने 1100 का बनवा लिया जिससे उसका ID अक्टिवेट हो गया और दूसरा invoice मैं आप बनाऊंगा साड़े 800 का ताकि उसको वो दूसरा repurchase का offer भी मिल जावे लेकिन अब जो बता रहा हूँ एद्दम ज्यान से सुनना ये काम आप कप करोगे जब भी कोई आपका नया distributor सत्रा तारिक के पहले आप ordering करते हो नया जुड़ा है तब ये फाइदा होगा आपको ठीक है अगर मान लिजे वो distributor 18 तारिक के बाद जुड़ा है 17 के बाद जुड़ा है और री पर्चेस की offer नहीं चल रही है और उसने 60PV किया है तो उस टाइम में महरबानी करके दो पार्ट मत करना ने तो उसका consistency नहीं गिना जाएगा कूंकर consistency का कानून ये है कि 2 से लेके 12 तारिक तक करना है और अगर कोई नया distributor जुड़ा है तो वो 12 तारिक के बाद भी 60PV करेगा तो चलेगा लेकिन उसकी condition ये है कि फिर उस वक्त वो invoice single invoice होना चाहिए तो देखो मैं दोनों तरीके अभी बता रहता हूं नहीं तो कल उटके comment में बहुत सार है नहीं तो बाद में एक महीने बाद म में दो invoice बना दिया अब ना तो उसकी consistency गिनी गई ना उसको free product मिला तो देखो free product का अगर आपको benefit 60PV में उसको देना है और consistency का भी benefit देना है तो वो invoice आपके 17 तारिक तक ही बनने होने चाहिए और अगर 17 तारिक के बाद आप कर रहे हो तो आपको दो invoice split नहीं चलेगे फिर तो एक single invoice ही करना पड़ेगा तो दोस्तों बस ये मुझे जो बहुत सारे comment आए और दो-तिन जनके तो personally call भी आ गये थे और अभी जिनका call आया था उनके 62PV उन्होंने किये थे बट कुछ misunderstanding के वज़े से उनको ये repurchase का benefit नहीं मिल पाया तो हमें यही सोचना है कि जो हमारे नीचे जूडते है क्यों ना उनको maximum से maximum benefit क्योंकि हमारे पास knowledge है वो विचारा तो नया जूड़ा है उसके पास ये knowledge नहीं है तो हमें हमारा knowledge का use करना है और उसका maximum benefit करवा के देना है तो बस आज का वीडियो इसलिए बनाया था कि closing कैसे करें और ये ordering करते time भी आपको खास खाल क्या ख्याल रखना है तो मिलते कल वापस से और एक informative वीडियो में आज के लिए बस इतना ही thank you very much wish you well